Hello friends, आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSIR ASO और ASO का जो यहाँ पे वैकेंसी निकाला हुआ है उसके अंदर Ethics एक सब्जेक्ट है जो कि यहाँ पर 25 मार्क्स का क्वेश्चन इसे पूछे जाएंगे। और जो इसके अंदर सिलेबस मेंशन किया गया है Ethics के रिलेटेड, वो आपको यहाँ देखेंगे determinants and consequence of ethics दिया हुआ है। इसके अलावा आप देखेंगे डायमेंशन ऑफ Ethics है, ethics in private and public relationship है, ह्यूमन वैल्यूज़ है जो कि human values lessons from the lives and teachings of great leaders, reformers and administrator है, role of family society and educational institution in inculcating values. ये सिलेबस दिए गए हैं, ये लगभग 8-9 चैप्टर जो टॉपिक है ये आपको Ethics के पेपर में मेंशन किया गया है। तो आज इसके अंदर हम बात करेंगे, इसके टॉपिक शुरुआत करेंगे। ये सिलेबस आपका इंपॉर्टेंट है और ये 25 मार्क्स जो है आपको दे सकता है एग्जामिनेशन में। ये जो सिलेबस है थोड़ा सा पह-, पहली बार जो बच्चे पढ़ते हैं, जो फर्स्ट बार पढ़ रहे होंगे, उनको ये सिलेबस थोड़ा बोरिंग लगता है क्योंकि ये सब्जेक्ट जो है बहुत लोगों को पहली बार में समझ में नहीं आता है। लेकिन जो लोग इस सब्जेक्ट को रियल लाइफ से कनेक्ट कर पाते हैं वो इसे बहुत ही ईजिली समझ पाते हैं और उनमें अच्छा नंबर स्कोर भी कर पाते हैं। तो मैं आपको इसी को रियल लाइफ एग्जाम्पल से समझाते चलूँगा कि इन सभी का Ethics का कहाँ यूज़ होगा, आप कैसे इसको रिलेट कर सकते हैं रियल लाइफ से। तो ये वीडियो आपको बहुत लाभदायक होगा और इसको हम कुछ 8-9 लेक्चर जो में है इसमें कंप्लीट करवा दूंगा पूरा का पूरा लेक्चर, जो कि आपको बहुत ही लाभदायक होगा आपके एग्जामिनेशन में। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए भी हम डायरेक्टली क्वेश्चन को सॉल्व किए, यहाँ पे जो सॉल्यूशन इसका है या इसको जो लेक्चर है वो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि Ethics होता क्या है। तो सबसे पहले आपको डेफिनेशन समझना चाहिए कि भाई Ethics क्या होता है। Ethics को हम समझेंगे अगर, तो Ethics होता क्या है। तो Ethics जो होता है ये कहाँ से मिला है, तो Ethics पर सबसे पहले हम बात करेंगे, Ethics एक ग्रीक वर्ड से निकला है, ग्रीक वर्ड से निकला है जिसका मतलब होता है इथोस। अभी इथोस एक ग्रीक वर्ड है। अब इसका मीनिंग क्या होता है, इसका जो मीनिंग होता है इथोस का हम वो समझ लेते हैं। इसका मतलब होता है कैरेक्टर। एथोस का मतलब होता है कैरेक्टर। अब ये कैरेक्टर कैसे पहचानेंगे, यानी Ethics के अंदर हम कैरेक्टर पहचानते हैं कि ह्यूमन बींग्स का कैरेक्टर क्या होता है, बिहेवियर क्या होता है किसी एक सर्कमस्टांसेस या कोई एक सिचुएशन के अंदर, ठीक है। इसी को हम Ethics से हम इथोस जानते हैं। अब Ethics हम नॉर्मल भाषा में हम जानते हैं इथोस, लेकिन एक ग्रीक वर्ड है। अगर एग्जामिनेशन में पूछ ले Ethics कैसा वर्ड है, कहाँ से मिला है, तो एक ग्रीक वर्ड है इथोस, जिसका मतलब कैरेक्टर होता है, ठीक है। Ethics इतना ही समझना है। अब इसके बाद हम समझेंगे Ethics के अंदर कि Ethics का डेफिनेशन क्या है। तो Ethics क्या होता है, डेफिनेशन समझ लीजिए। इवैल्यूएशन या इवैल्यूएट करते हैं किसे, कंडक्ट करते हैं, इवैल्यूएट करते हैं conduct of social human beings. तो मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ social human beings, H S H B का मतलब होता है सोशल ह्यूमन बींग्स। एक बार लिख देता हूँ कि आपको ये आगे कोई दिक्कत ना हो, सोशल ह्यूमन बींग्स।
तो ये जो आपका है एस एच बी का मतलब होता है। यानी Ethics क्या होते हैं, हम इवैल्यूएशन करते हैं किसे, conduct of social human beings. अभी कंडक्ट क्या होता है, इवैल्यूएशन का मतलब तो आपको पता होगा कि जिसका हम डिक्लेयर करें, उसे पहचानते हैं, उसको हम समझते हैं, इवैल्यूएट करते हैं, समझते हैं, कोशिश करते हैं कि conduct of social human beings, यानी ह्यूमन बींग्स का कैसा कंडक्ट है। अभी कंडक्ट का मतलब क्या होता है, तो इस कंडक्ट को अगर समझना चाहें, इसका मतलब होता है बिहेवियर। क्या होता है इसका मतलब? बिहेवियर, यानी आप कैसा बिहेव करते हैं एक सिचुएशन में। या इसको और भी समझें, विलिंगफुल एक्शन, वॉलेंट्री एक्शन, यानी वॉलेंट्री एक्शन को भी समझते हैं इसमें। वॉलेंट्री एक्शन क्या होता है ये भी समझाएंगे। वॉलेंट्री एक्शन यानी कि जानबूझ के किया गया कोई काम, या इसके अलावा हम समझेंगे, और ये जो चीज़ होते हैं जानबूझ के किया गया काम, ये दो चीज़ में हो सकता है, वो काम पॉजिटिव भी हो सकता है या वो काम नेगेटिव हो सकता है। अब इस एक्शन को हम काम कह रहे हैं, एक्शन का मतलब यहाँ पे काम है, तो वॉलेंट्री एक्शन का मतलब पॉजिटिव एक्शन या नेगेटिव एक्शन। पॉजिटिव एक्शन का मतलब राइट और नेगेटिव एक्शन का मतलब होता है रॉन्ग। ठीक है, राइट और रॉन्ग के बीच में हम समझते हैं, बिहेवियर को समझते हैं, उसी हमको क्या कहते हैं, conduct of social human beings. अब ये जो वॉलेंट्री एक्शन होता है वो क्या होता है, तो वॉलेंट्री एक्शन का मतलब होता है जानबूझ के, यानी कि विलिंगफुल, यानी जानबूझ के किया गया काम, जानबूझ के किया गया काम जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, वॉलेंट्री एक्शन। ठीक है, अब ये जो होता है Ethics के अंदर हम क्यों एवोल्यूशन करते हैं, हम अगर समझें कि हम एवोल्यूशन ही क्यों करते हैं, किस किस कारण के कारण हम, किस कारण के लिए हम इसका एवोल्यूशन करते हैं, तो सिंपल सा ये होता है, हम ये समझने के लिए कि क्या चीज़ गलत है और क्या चीज़ सही है, इसको पहचानने के लिए हम सोशल ह्यूमन बीइंग से कंडक्ट को पहचानते हैं या इसको हम स्टडी करते हैं। ठीक है, और साथ में हमें क्यों स्टडी करनी पड़ती है, क्यों हम करते हैं ऐसा, इसलिए ताकि सोसाइटी के अंदर क्या हो जाए, सोसाइटी के अंदर क्या हो, पीस हो, हार्मोनी हो, है ना, गुड ह्यूमन लाइफ हो सोसाइटी के अंदर, पब्लिक इंटरेस्ट और इंडिविजुअल इंटरेस्ट को देखते हुए, और बहुत सारे कारण हैं। तो पीस और हार्मोनी आपको ध्यान रखना है। हम Ethics को इसलिए हम अपनाते हैं ताकि सोसाइटी के अंदर पीस और हार्मोनी बना रहे। और भी आप एग्जांपल देना चाहें, जस्टिस हो, लिबर्टी हो, इक्वालिटी हो, फ्रेटर्निटी हो, ये सभी आप इसमें घुसा सकते हैं। बस सिंपल सा है, सोसाइटी में पीस और हार्मोनी हो, इसका हम पह-, कैसे पहचानते हैं, राइट और रॉन्ग एक्शन के माध्यम से। राइट और रॉन्ग एक्शन क्यों करते हैं, एवोल्यूशन करते हैं, किसका, ह्यूमन बींग्स के सोशल कंडक्ट का, ठीक है, जो कि जानबूझ के किया गया काम को। इतना आपको समझना चाहिए Ethics का मतलब क्या होता है। ठीक है, अब चलते हैं इसके बाद अगर हम समझें तो आपको यहाँ पर यूटिलिटी समझना है। क्या यूटिलिटी ऑफ Ethics, यानी Ethics का कहाँ पे यूज होता है, Ethics का कहाँ पे इसका यूज होता है।
Ethics का यूज हम कहाँ कर सकते हैं? तो Ethics का इस्तेमाल हम लोग बहुत जगह पे कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई एक ही चीज़ यहाँ पर Ethics के लिए है। Ethics में सबसे पहले आप काम क्या कर सकते हैं, आप राइट काम और नेगेटिव काम को पहचान सकते हैं, यानी कि राइट एक्शन और नेगेटिव एक्शन आप इसको समझ सकते हैं, राइट और रॉन्ग एक्शन को आप समझ सकते हैं। राइट एक्शन का मतलब होता है क्या कि हम अगर कोई भी काम रूल के हिसाब से करते हैं अकॉर्डिंग टू रूल, तो वो क्या होता है, पॉजिटिव वर्क होता है। नेगेटिव वर्क का मतलब होता है अगर आप अगेंस्ट the rule कोई काम करते हैं तो वो नेगेटिव काम होता है। इसमें अगर आप रूल अगेंस्ट the rule काम कर रहे हैं तो वो आपका नेगेटिव एक्शन है, ठीक है। तो पहला तो ये हो गया कि यूटिलिटी क्या है कि हम अच्छे काम को और बुरे काम को समझ सकते हैं Ethics के माध्यम से। दूसरा काम हम क्या समझेंगे इसमें, क्या इसका यूटिलिटी है। दूसरा है कि हम Ethics को जब अपनाते हैं तो सुपरस्टिशन यानी कि जो अंधविश्वास होता है हम उसको उससे अलग कर पाते हैं, यानी कि हम अपने आप को सुपरस्टिशन से अलग कर पाते हैं, यानी कि जो ब्लाइंडली बिलीफ हम किसी चीज़ के ऊपर कर लेते हैं उससे हम क्या करते हैं, मुक्त हो जाते हैं, मुक्ति पा लेते हैं। यानी हम किसी चीज़ के ऊपर भी ब्लाइंड बिलीफ नहीं करते हैं, यानी हम हर चीज़ में क्या करते हैं, लॉजिक खोजते हैं, हम पूछते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, इसी को हम बोलते हैं सुपरस्टिशन या ब्लाइंड बिलीफ से हम मुक्त होते हैं, सेपरेट होते हैं। इसके अलावा क्या है, पीस और हार्मोनी बनाने के लिए, यानी पीस और हार्मोनी सोसाइटी में बनाने के लिए जो हम इसका Ethics का भी इस्तेमाल करते हैं, Ethics का यूज करते हैं समझने के लिए। इसके अलावा क्या है, गुड ह्यूमन लाइफ, क्या है, गुड ह्यूमन लाइफ के लिए, ह्यूमन लाइफ के गुड ह्यूमन लाइफ के लिए that is dignity, जैसे कि हम डिग्निटी लाइफ, डिग्निफाइड लाइफ पाने के लिए जो है ये सभी हम करते हैं। इसके अलावा Ethics का इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं, कोई भी अच्छे सिचुएशन के अंदर जब हम कोई सिचुएशन में फंस जाते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, हम बोलते हैं ना धर्म संकट में फंस जाना, धर्म संकट में फंस गए यानी दोनों सही चीज़ है, लेकिन आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि भाई अब करें क्या, तो आपके Ethics जो भी आपके सही लगते हैं आपको वो काम करना चाहिए जिससे कि किसी का भलाई हो, ठीक है, जिससे किसी का भलाई हो आप वो Ethics में इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी जब सिचुएशन के डायलेमा में फंसते हैं तो उसमें आपको कौन मदद करता है, सोल्यूशन निकालने में Ethics मदद करता है। तो ये कुछ बेसिक काम है जो आपको मैं समझा दिया हूँ यूटिलिटी ऑफ Ethics क्या होता है। अब इसके बाद अगर मैं बात करूँ नाउ, अब हम क्या बात करने वाले हैं टॉपिक के हिसाब से, पहला टॉपिक जो हमारे पास है वो है Essence of Ethics. क्या है Essence of Ethics, मैं शॉर्ट में कर रहा हूँ Essence of Ethics. अब ये क्या होता है वो समझेंगे, ठीक है। तो Essence of Ethics की मैं बात करूं तो ये होता क्या है, तो एसेंस का मतलब क्या होता है, सबसे पहला मतलब ही निकलना है एसेंस का मतलब क्या होता है। एसेंस का मतलब होता है एसेंशियल, नेसेसरी, जो हमें जरूरत होता है उसे हम एसेंस कहते हैं। यानी हमें Ethics की क्यों जरूरत है या Ethics की नेसेसिटी क्यों है हमारे लाइफ के अंदर, इसी को समझने को हम Essence of Ethics कहते हैं। बहुत से बच्चों को Essence of Ethics समझ में नहीं आएगा, भाई Essence of Ethics का मतलब क्या है। तो Essence of Ethics का मतलब है कि क्यों वो जरूरी है हमारे जिंदगी में, जिससे कि हम क्या कर सकें, राइट एक्शन और रॉन्ग एक्शन को पहचान सकें, ठीक है। इसका ही इस्तेमाल जो होता है Essence of Ethics कहलाता है।
अब ये एसेंस जो हम बात करते हैं, ये जो Essence of Ethics है या Ethics को दूसरे अदर ब्रांच से, दूसरे अदर जो सब्जेक्ट से हम अलग क्यों बनाता है? क्योंकि ये कुछ फैक्टर्स के ऊपर, कुछ प्रिंसिपल्स के ऊपर ये वर्क करता है। क्या प्रिंसिपल्स और फैक्टर के ऊपर क्या करता है, ये वर्क करता है, जिसके कारण से ये Ethics को अदर सब्जेक्ट से बहुत ही अलग बनाता है। अब ये कौन से फैक्टर्स होते हैं, कौन से प्रिंसिपल्स होते हैं, वो समझेंगे। तो यहाँ पर चार फैक्टर आप यहाँ पे याद कर सकते हैं। सिंपल सा आप जो है यहाँ पर चार फैक्टर जो है याद कर सकते हैं। पहला हम बात करते हैं वैल्यूज। वैल्यू होता है, अब इस वैल्यू क्या होता है वो आप समझाऊंगा आपको आगे। उसके बाद sense of duty, sense of duty ये भी समझाऊंगा अभी। उसके बाद रैशनैलिटी, रैशनैलिटी बोल सकते हैं, या यहाँ पे आप इंटेलेक्ट्स, इंटेलेक्चुअल जो भी यूज कर सकते हैं, इंटेलेक्ट्स की बात करते हैं, इंटेलेक्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। और साथ में यहाँ पे कुछ मॉरल स्टैंडर्ड्स होते हैं, ये सभी आगे आपको बात करेंगे। तो यहाँ पे चार फैक्टर्स मैं यहाँ समझाया हूँ कि चार फैक्टर्स हैं जो कि Ethics को एसेंस बनाता है। क्वेश्चन एग्जाम में डायरेक्ट पूछे कि Ethics के एसेंस में कौन से फैक्टर शामिल हैं, तो आप यहाँ पे याद कर सकते हैं क्या, values, sense of duty, rationality जिसको हम इंटेलेक्ट्स भी कहते हैं, क्रिटिकल थिंकिंग कह सकते हैं, और मॉरल स्टैंडर्ड्स। ठीक है, अब ये वैल्यूज क्या होता है, अब ये जो वैल्यूज के पहले डिफिनेशन समझना चाहें तो वैल्यू का डिफिनेशन होता है, जो वैल्यूज होते हैं वो क्या करता है, वो ह्यूमन बींग को गाइड करता है। क्या करता है, ह्यूमन बींग को क्या करता है, गाइड करता है। Guide the human beings for right और रॉन्ग एक्शन के लिए, यानी कि हमें गाइड करता है। अभी वैल्यूज कौन कौन से हो सकते हैं, जैसे कि वैल्यू जो होते हैं ह्यूमन सोशल बींग के अंदर जो वैल्यूज होते हैं वो एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए, जैसे कि नॉन वायलेंस, ये क्या एक वैल्यूज है, non violence, peace, harmony, empathy, sympathy, integrity, forgiveness यानी माफ कर देना, हम्बलनेस, काइंडनेस, ऑनेस्टी, ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो वैल्यूज कहलाते हैं। ये ह्यूमन बींग्स के अंदर होना जरूरी है ताकि हम किसी चीज को समझ सकते हैं कि राइट है या रॉन्ग एक्शन है। ठीक है, सेंस ऑफ ड्यूटी क्या होता है, तो सेंस ऑफ ड्यूटी याद कर सकते हैं यहाँ पर कि कांट के द्वारा एक थ्योरी दिया गया था। अभी कांट के द्वारा थ्योरी दिया गया है तो ये जो टॉपिक है वो आप सिलेबस के अंदर आप मेंशन देखेंगे तो सिलेबस के अंदर ये सिर्फ मेंशन किया गया है, कहाँ पर है, तो यहाँ पर टॉपिक है टीचिंग्स ऑफ ग्रेट लीडर्स, यहाँ पर रिफॉर्मर्स एंड एडमिनिस्ट्रेटर। तो एडमिनिस्ट्रेटर आपको जरूरत नहीं है, पर यहाँ पर जो आपका है ग्रेट लीडर्स और रिफॉर्मर्स के द्वारा दिया गया है। तो ये चीज यहाँ पर ह्यूमन वैल्यूज के अंदर कनेक्ट होगा, तो आपको वो बाद में समझाया जाएगा। कांट का जो, जो कह सकते हैं यहाँ पर सेंस ऑफ ड्यूटी का जो मॉडल है। ऐसे आप समझ लीजिए सेंस ऑफ ड्यूटी में एग्जांपल सिंपल सा समझा देता हूँ कि सेंस ऑफ ड्यूटी में कहता क्या है कांट के द्वारा। कांट कहता है कि रिजल्ट हमारा मैटर नहीं करता है। क्या बोला कि जब भी कोई काम कर रहे हैं तो रिजल्ट मैटर नहीं करता है, रिजल्ट हमारा मैटर ही नहीं करता है। क्या मैटर करता है, मैटर करता है हमारा एक्शन, हमारा ड्यूटी। अभी क्या है the duty, जैसे कि यहां पर अगर समझना चाहें, अगर आपके झूठ बोलने से अगर दो लोगों की जान बच जाती है या एक लोगों की जान बच जाती है या बीस लोगों की जान बच जाती है आपके झूठ बोलने से, एक हटा दीजिए, कम से कम दो या उससे बीस से ज़्यादा लोगों की जान अगर आपके एक झूठ बोलने से बच जाती है तो वो आपको करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? तो बहुत सारे कहेंगे कि हाँ हमें करना चाहिए, झूठ बोल देना चाहिए। लेकिन कांट कहता है नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर झूठ बोल रहे हैं, अगर झूठ बोल रहे हैं, अगर किसी का काम, किसी का जान बच रहा है तो वो गलत है। यही होता है सेंस ऑफ ड्यूटी। कांट कहता है कि नहीं, तुम्हें हमेशा सच ही बोलना है, चाहे वो उसमें पचास लोगों की, बीस लोगों की, दस लोगों की मृत्यु क्यों ना हो जाए, तुम्हें हमेशा सच ही बोलना है। तो कांट का थ्योरी जो है यही कहता है, ठीक है। सिम वही कह रहा सेंस ऑफ ड्यूटी, तुम अपने कर्तव्य पहचानो, जो तुम्हारे जो सच्चाई है वही तुम बोलो, झूठ बोलना ही नहीं चाहिए, अब चाहे रिजल्ट कुछ भी हो। अब बताओ, अगर आपने यहाँ पर सच बोला तो यहाँ पर रिजल्ट क्या हुआ? नेगेटिव हुआ। क्यों नेगेटिव क्यों हुआ? क्योंकि इनकी जान चली गई। अब चाहे टेररिस्ट ही क्यों ना हो, उससे मैटर नहीं करता है। अगर बीस के लोगों की जान चले गई तो क्या है, नेगेटिव हुआ काम, रॉन्ग क्या हुआ, एक्शन जो यहाँ पर रॉन्ग दिख रहा है, लेकिन वो सच बोल रहा है और जान जा रहा है तो, तो कांट कह रहा है कि सच्चाई बोलो हमेशा, चाहे वो झूठ नहीं होना चाहिए। लेकिन एरिस्टोटल जो है ये इस पे अलग होते हैं। एरिस्टोटल हो गए, ये सभी जो कुछ रिफॉर्मर हैं जो कि इसके थ्योरी को कांट के थ्योरी से अपोजिट में काम करते हैं। इसके थ्योरी को हम अलग से समझेंगे, जो कि बहुत अच्छा टॉपिक है। ये हो सकता है कि आपको पहला बार पढ़ने में बहुत ही कंफ्यूजन सब्जेक्ट लगा हो, सब्जेक्ट जब किताब पढ़ते हैं तो अच्छे तरह से समझ में नहीं आता, तो ये आपको ईजिली समझाने के लिए मैंने इसका एग्जाम्पल दिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे रैशनैलिटी आता है। भाई रैशनैलिटी क्या होता है? रैशनैलिटी और इंटेलेक्ट्स का मतलब होता है क्रिटिकल थिंकिंग हो जाना, हो जाना, यानी कि हर एक सवाल में पूछो कि ऐसा क्यों हुआ, कैसे हुआ, और हुआ तो हुआ पर इसका क्या फायदा हुआ। ये होता है रैशनैलिटी, सोच को बढ़ाता है। ये सब फैक्टर्स हैं जो Essence of Ethics को बढ़ाता है। यानी कि अगर कुछ क्राइम हुआ तो आप पहले सोचेंगे ये क्राइम क्यों हुआ, कैसे हुआ और किसके लिए हुआ। अब उसके बाद समझेंगे ये क्राइम सही था या रॉन्ग था। यानी आपने कुछ डिसीजन तो लिया कि क्या सही था क्या गलत था, आपने कुछ डिसाइड तो किया कि किसी चीज़ को डिसाइड कर लिया भाई ये सही है ये गलत है, यानी कि आपका रैशनैलिटी आपका यहाँ पे काम कर रहा है। मॉरल स्टैंडर्ड जो होंगे, अब ये मॉरल स्टैंडर्ड क्या होता है यहाँ पर अगर समझना चाहें तो ये जो हमारा जो है Essence of Ethics के फैक्टर्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, जो मैंने आपको समझा दिया है। एग्जाम में इसे बाहर नहीं पूछेगा, ठीक है। Essence of Ethics में बस इतना ही टॉपिक पढ़ना पड़ता है। इसके अलावा जो भी अदर कुछ में एंट्री करेगा वो इसी फैक्टर के अंदर कोई ना कुछ मेंशन किया जाएगा, चाहे इसी फैक्टर्स के अंदर कोई ना कोई आएगा ही आएगा। आप चाहे सोच के समझ के कोई भी एग्जाम्पल देगा तो आप इसी में से समझ लीजिएगा कौन सा इसमें आप दे सकते हैं। आपको पहचानना होगा कि Essence of Ethics वो है कि नहीं है, क्वेश्चन आपको मिलेगा। अब यहाँ पे हम समझ लेते हैं Determinants of Ethics, ठीक है। अब बात करते हैं Determinants of Ethics. अब ये क्या होता है, शॉर्ट में लिख दूंगा determinants, determinants of ethics.
अब ये क्या है, ठीक है, डिटर्मिनेंट का मतलब क्या होता है? तो डिटर्मिनेंट का मतलब सिंपल आप समझना चाहें, डिटर्मिनेशन यानी कि किसी चीज़ का निर्धारण करना। डिटर्मिनेशन मतलब, डिटर्मिनेंट का मतलब होता है डिटर्मिनेशन, किसी चीज़ का निर्धारण करना, यानी आप किसी भी चीज़ काम, किसी भी काम को रॉन्ग और राइट कैसे कह पाते हैं। कुछ इसके फैक्टर्स होते हैं, कुछ इसके ग्राउंड्स होते हैं, है ना, कुछ इसके ग्राउंड्स होते हैं, कुछ फैक्टर्स होते हैं जिसके आधार पर आप क्या कहते हैं कि ये काम सही है, ये काम गलत है। यानी कुछ ग्राउंड्स होते हैं, यार्डस्टिक हो सकते हैं, फैक्टर्स हो सकते हैं, और जिसके बाद हम कंक्लूड करते हैं कि जो वॉलेंट्री एक्शन ह्यूमन बींग्स के किया द्वारा किया गया है वो सही है या गलत है, उसे हम डिटर्मिनेंट कहते हैं। और इसी चीज को अगर हम Ethics के अंदर घुसा देते हैं तो इसे कहते हैं Determinants of Ethics, यानी क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। अगर हम किसी फैक्टर या किसी ग्राउंड पर निर्धारण कर लेते हैं और उसे फिर हम Ethics में डालते हैं, उसे हम Determinants of Ethics कहते हैं। तो डिटर्मिनेंट का मतलब क्या होता है, सिंपल सा राइट और रॉन्गफुल को समझना, कुछ फैक्टर्स पे, कुछ ग्राउंड पे। अभी ग्राउंड क्या होते हैं, फैक्टर्स क्या होते हैं, आपको वो समझा देता हूं। सबसे पहले यहाँ पे आपको यहाँ पे इसके दो कारण समझ, दो टाइप पर समझने पड़ेंगे। एक टाइप जो आपका आता है वो आपका आएगा ग्राउंड है। क्या आएगा? ग्राउंड। यहाँ पे पेन सही काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे आएगा पहले ग्राउंड, उसके बाद यहाँ पे आएगा तो आपका इंटेंशन ऑफ डूइंग वाला, यानी जो व्यक्ति जो काम कर रहा है, पर्सन ऑफ डूअर कहते हैं, यानी जो काम कर रहा है, इंटेंशन ऑफ डूअर, यानी जो व्यक्ति काम कर रहा है, पर्सन जो परफॉर्म कर रहा है एक्शन को, पर्सन्स परफॉर्म्ड एक्शन, उसे हम क्या कहेंगे? Intention of doer. तो डिटर्मिनेंट को समझने के लिए हम दो टाइप्स में क्लासिफिकेशन करते हैं। ग्राउंड्स का मतलब यहाँ पे क्या होता है? ग्राउंड्स का मतलब यहाँ पे होता है सोर्स, यानी कि हम किस आधार पे क्या सा सोर्स है जिसे हम कोई चीज़ को सही कह रहे हैं, किसी चीज़ को गलत कर रहे हैं। इसके अंदर भी हम देखेंगे तो इसके दो पार्ट होते हैं। सोर्स के अंदर भी क्या होते हैं? दो पार्ट होते हैं। एक होता है इंटरनल ग्राउंड और एक होता है एक्सटर्नल ग्राउंड। अभी इंटरनल ग्राउंड क्या है, एक्सटर्नल ग्राउंड क्या है, अब वो समझते हैं। इंटरनल ग्राउंड का मतलब होता है कंसाइंस। कंसाइंस का मतलब क्या होता है? कंसाइंस का मतलब होता है अंतरात्मा। अंतरात्मा को हम क्या बोलते हैं? कंसाइंस कहते हैं। अभी कंसाइंस अंतरात्मा यानी अंदर की आत्मा, यानी कि जब आपको कोई भी प्रिंसिपल्स लॉज नहीं मालूम है तो आप अपने अंदर, अंदर की आत्मा से पूछते हैं क्या ये जो काम किया गया है क्या वो सही है या वो गलत है। ठीक है, किसी चीज का रूल, यानी इस एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए कि यहाँ पे आपने क्या किया कि मान लीजिए आप किसी के घर में गए हैं या अपने फ्रेंड से घर में गए और वहां पे एक वैल्यूएबल चीज रखी हुई थी, यानी बहुत ही महंगा सामान रखा हुआ था। वो क्या हुआ आपसे, वो गिर के आप ही से टूट गया। अब वो क्या हुआ, टूट गया। मान लेते हैं वो जो दाम उसका है वो मान के चलते उस सामान का दाम था दस लाख रुपया। तो आप, अब आपका दोस्त वहां पे तुरंत आ गया और आपसे पूछा क्या बताओ ये चीज तुमने तोड़ा है या तुमने नहीं तोड़ा है। तो आपने बोल दिया वहां पर झूठ, आपने बोला कि नहीं मैंने नहीं तोड़ा है।
आप तो उस समय बच गए, लेकिन जो आपका अंतरात्मा है वो क्या कहेगी, आपको जो कंसाइंस है वो हमेशा आपको हमेशा ये ध्यान रखवाएगा कि तुमसे बहुत बड़ी गलती हुई है। तो वो कैसे पता चला आपको गलती हुई है? क्योंकि आपने इसका के लिए कोई कानून तो नहीं बना हुआ कहीं पे कि किसी का सामान तोड़ देंगे तो ये गलत है और ये सही है, लेकिन आपकी अंतरात्मा ने कहा कि नहीं, जो मेरे से जो गलती से टूटा हुआ सामान है वो मेरे से गलती हुआ है, वो आपका सच्चाई नहीं, वो आपका राइट एक्शन नहीं, वो आपका रॉन्गफुल एक्शन हो गया। तो आपने झूठ भी बोल दिया, सामान भी तोड़ दिया, तो वो आपके अंतरात्मा यहाँ पे काम करती है। तो ये आपका अंतरात्मा है, यही इसको बोलते हैं इंटरनल ग्राउंड। आपने इसके हिसाब से बता दिया, डिटरमाइन कर लिया कि आपका ये काम रॉन्गफुल एक्शन था, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे आते हैं एक्सटर्नल एक्शन। अब एक्सटर्नल ग्राउंड कहते हैं, एक्सटर्नल एक्शन है, एक्सटर्नल ग्राउंड। अब ये एक्सटर्नल, एक्सटर्नल ग्राउंड क्या होता है, इसमें कुछ आपका रूल लॉज बने होते हैं, यानी अकॉर्डिंग टू रूल काम करेंगे तो वो अच्छा काम होगा, राइट एक्शन होगा, अगेंस्ट the rule काम करेंगे तो रॉन्ग एक्शन होगा, ये आपको मैंने समझा दिया है। इसके बाद यहाँ मैं बात करूँ तो अगला आता है सोसाइटी। सॉरी, यहाँ पे पेन सही से काम नहीं कर पा रहा। अब यहाँ पर आता है सोसाइटी, ठीक है। तो ये सोसाइटी क्या करती है, तो सोसाइटी के अंदर आप देखे होंगे पहले से यहाँ पे है स्टीरियोटाइप बना हुआ है, यानी कि पूर्व, पूर्व धारणा बना लिया है सभी लोगों ने कि अगर आप चोरी कर रहे हैं, अगर आप चोरी कर रहे हैं तो वो रॉन्गफुल एक्शन है, अगर आप मेहनत कर रहे हैं, लेबर कर रहे हैं तो वो राइटफुल एक्शन है। मेहनत करना तो लेबर करना, ये सब राइटफुल एक्शन है। ये कैसे पता चला? क्योंकि सोसाइटी ने पहले से ही बना लिया। अभी कैसे बना? कोई लंबा समय चला होगा। जब पहली बार कभी चोरी होगी उसमें तो आदमी समझा नहीं पाया होगा कि ये चोरी सही है कि राइट है, लेकिन जब ये पीरियड ऑफ टाइम चलते गया, ओवर the time, बहुत दिन के बाद, सालों बाद, हजारों साल बाद ये पता चला कि दूसरे का सामान को लेना, चोरी करना चुपचाप, वो गलत काम है और मेहनत करना एक अच्छा काम है। इसमें ही सोसाइटी के अंदर समझना होता है, ये एक्सटर्नल होता है, यानी सोसाइटी पहले से ही आपको बता देती है कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। ये क्या है? एक्सटर्नल ग्राउंड है, ठीक है। इसके अलावा अगर समझना चाहें, एक आता है लास्ट में रिलीजन, जो इंपॉर्टेंट है वही समझा रहे हैं, लेकिन इसके अलावा बहुत कुछ होता है। आपको जो इसमें एग्जामिनेशन में जो पूछा जाते हैं आजकल क्वेश्चन, उसी से रिलेटेड है। इसमें आप बात करते हैं रिलीजन। अब आप देखेंगे रिलीजन के अंदर भी आप डिटरमाइन कर सकते हैं कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। अब धर्म के हिसाब से आप कैसे पहचानेंगे कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है, आप कैसे करेंगे? तो आप सिंपल बोलेंगे जो होली की बुक होते हैं, जो किसी भी धर्म का, सभी धर्म के जो होली बुक्स होते हैं, उसके अंदर राइटफुल एक्शन, रॉन्गफुल एक्शन दोनों को मेंशन किया गया है, ठीक है। चाहे वो किताब कौन हो सकता है, वो आप किताब गीता हो सकता है, वो किताब आपका कुरान हो सकता है, वो किताब आपका बाइबल हो सकता है, वो किताब आपका ज़ेंद अवेस्ता या बहुत सारी किताब जो भी है, इसके अंदर राइटफुल एक्शन और रॉन्गफुल एक्शन दोनों को दिखाया जाता है, ठीक है। इससे अगर आप इस, इस किताब के उलट में काम करते हैं तो आप यहाँ पे नेगेटिव और पॉजिटिव यानी राइट वर्क और नेगेटिव वर्क यानी रॉन्ग वर्क को दिखाते हैं। तो ये एक्सटर्नल सोर्स था और यहाँ पे इंटरनल कौन कौन है, कंसाइंस है। तो एग्जाम्पल आपको डायरेक्टली पूछेगा कि सोर्स ऑफ डिटर्मिनेंट्स कौन इनमें से हैं, तो आपको देखना होगा कंसाइंस रहेगा तो सही मारना है, लॉज रहेगा तब सही मारना है, सोसाइटी रहेगा तब सही मारना है, रिलीजन रहेगा तब भी आपको सही मारना है। ये तो अभी आपका सोर्स के अंदर हुआ।
एक और मैंने आपको समझाया था इंटेंशन ऑफ डूअर। अब ये क्या होता है, इंटेंशन ऑफ डूअर क्या होते हैं, यानी कि एक पर्सन के द्वारा जो काम को किया जाता है उसको हम कैसे समझेंगे, उससे हम कैसे डिटरमाइन करेंगे कि वो काम सही है या वो काम गलत है। ठीक है, तो यहाँ पर हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी कोई व्यक्ति कोई काम को परफॉर्म करता है तो उससे हम क्या बोलते हैं, उसका पर्पस क्या है, उनका पर्पस क्या है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम पहचानते हैं कि वो पर्पस क्या है, अच्छा काम है या बुरा काम है। जैसे एग्जाम्पल आप समझ लीजिए, एक गरीब है, एक बहुत ही गरीब व्यक्ति है, मान चलते हैं कि ये बहुत गरीब व्यक्ति है, अब वो लगभग लगभग डेथ के कगार पे आ चुका है, अगर उनको खाना नहीं मिल पाया तो, तो मर जाएगा, या पानी नहीं मिल पाया तो वो मर जाएगा। लेकिन उसके सामने जो है दूसरे घर में बहुत अच्छी रोटी रखी हुई है या पानी रखा हुआ है। अब वो गरीब क्या करेगा, उसे घर में घुसेगा और वो चुपचाप पानी पी लेगा, यानी चोरी करके पानी पी लेगा। तो बताओ उसका जो पर्पस है वो सही है या गलत है? तो आप बोलेंगे वो जो काम किया है वो इथिकली सही है, यानी इथिकली सॉरी इथिकली रॉन्ग है, इथिकली रॉन्ग है, क्योंकि वो समाज में एक्सेप्टेबल नहीं है कि किसी का खाना या किसी का पानी को चोरी करके पी जाना या खा जाना, वो गलत गलत है। लेकिन वो जो गरीब के द्वारा जो पर्पस है क्या है वो सही है, क्योंकि अगर ये नहीं खाएगा, अगर पानी नहीं पिएगा तो वो मर जाएगा। तो इस आदमी के लिए जो काम है वो क्या है, राइट एक्शन है, लेकिन आपके हिसाब से वो क्या है, गलत है। तो इस चीज़ को समझना होता है। डूअर का मतलब होता है कि जो व्यक्ति काम को परफॉर्म कर रहा है उसको समझना, उसका पर्पस समझना कि वो सही है या गलत है। ठीक है, इसके बाद उसी से हम सिचुएशन को समझ लिए, यहाँ पे सिचुएशन भी हमारा बन गया, पर्पस हम समझ लिए पर्पस क्या था, सिचुएशन भी इसी में आ गया कि वो मर जाएगा, अगर नहीं खा पाया नहीं पी पाया तो मर जाएगा, सिचुएशन समझ में आ गया। रिजल्ट्स क्या हुए, रिजल्ट्स यही हुआ कि वो काम अच्छा भी था और रॉन्ग भी था, अच्छा काम भी कहलाता है, रॉन्ग काम भी कहलाता है। यही होता है इंटेंशन ऑफ डूअर। ठीक है, इसके अलावा आपको डिटर्मिनेशन में समझना नहीं है। डिटर्मिनेशन में आपको बस इतना ही समझना है कि एक परफॉर्म एक व्यक्ति द्वारा किया जाएगा तो वो सही है या गलत है, या किस ग्राउंड के ऊपर ये सही है गलत है। तो यहाँ पे इंटरनल एक्सटर्नल हमने बताया। इंटरनल सोर्स हमने क्या बताया, कंसाइंस बताया, अंतरात्मा। जब किसी चीज़ के बारे में रूल लॉ नहीं बना है तो वहाँ पे कंसाइंस का इस्तेमाल करेंगे। जब कोई लॉज बना दिया गया है, सोसाइटी है, रिलीजन है, तो उसके हिसाब से हम किसी भी चीज़ को, किसी भी काम को राइट और रॉन्ग मान सकते हैं। तो ये जो हमारा आज का टॉपिक था वो आपको यहाँ पर मैंने आपको समझाया। अगर आप अब हम एक एक करके क्या करते हैं, इन सभी टॉपिक को समझते हैं, लॉज, सोसाइटी, रिलीजन, कंसाइंस। अब चलिए इसको एक एक करके सब कुछ अच्छा से हम समझ लेते हैं। ऐसे मैं आपको समझा दिया हूँ पूरा तरीका से कि इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट था। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लॉ को, यानी कानून के बारे में। लॉ की बात करते हैं कि law as determinant of ethics, हम डीओई लिखे हैं यानी डिटर्मिनेंट ऑफ Ethics होगा। किसके बारे में पढ़ रहे हैं, लॉज के बारे में पढ़ रहे हैं, यानी कानून के बारे में, लीगल जो पॉलिसी है, लीगल रूल है, उसको हम लॉज कहते हैं। तो अब लॉज जो है किस प्रकार से वो डिटर्मिनेंट ऑफ Ethics है।
हमें इसकी ज़रूरत ही क्यों पड़ती है, लॉज की हमें ज़रूरत ही क्यों पड़ती है? ताकि हम पीस और हार्मोनी को बना सके सोसाइटी के अंदर। इसका काम बस यही है लॉज का कि पीस और हार्मोनी को बनाना। दूसरा, गुड डीड्स को यानी अच्छे काम को प्रमोट करना। गुड डीड्स का मतलब होता है अच्छे काम को प्रमोट करना। और डिस्करेज करना, क्या होता है डिस्करेज करना बैड डीड्स को, यानी कि रॉन्गफुल एक्शन को डिस्करेज करना, उसे डिमोटिवेट करना और अच्छे काम को बढ़ावा देना। अगर कोई चीज़ यहाँ पे अगर मान लेते हैं थीप के लिए यानी कि रॉबरी के लिए अगर कोई यहाँ पर कानून नहीं होता तो पता चलता आज हर एक सोसाइटी में, हर सोसाइटी में बहुत सारे चोर घूम रहे हैं। लेकिन लॉज बन जाने से क्या हुआ कि आप चोरी करना रोक दिए, यानी कि आपने क्या किया, डिस्करेज कर दिया बैड चीज़ को, बैड डीड को आपने कम कर दिया। और गुड डीड्स का यानी अब चोरी जब खत्म होगा तो लोग क्या करेंगे, मेहनत करेंगे, लेबर करेंगे, तो यानी आपने लेबर को यानी गुड डीड्स को प्रमोट कर दिया। तो लॉज आने से क्या होता है, पीस और हार्मोनी बनेगा, गुड डीड्स बढ़ेंगे और डिस्करेज होगा बैड डीड्स का। और उसके बाद इन सभी चीज़ का इस्तेमाल करके हम पता करेंगे कि क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है। ठीक है, तो ये जो है लॉज है जो कि एक डिटर्मिनेंट ऑफ Ethics के तौर पर आता है। लेकिन एक चीज़ इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये भी आता है एग्जामिनेशन में डायरेक्ट पूछेगा, क्या इथि ये जो लॉज होते हैं ये ऑलवेज इथिकल होते हैं? ये स्टेटमेंट आ जाएगा कि लॉज ऑलवेज इथिकल, तो आप बोलेंगे नहीं, लॉज हमेशा इथिकल नहीं होते हैं। यानी कि लॉज अगर कानून बना देने से वो हमेशा सही होगा इस बात का गारंटी आप मत लीजिएगा और ना ही कहना है, यानी ये कभी राइट नहीं होते हैं, ये कहीं कहीं पे रॉन्ग भी हो सकते हैं। ठीक है, ये सिचुएशन पे डिपेंड करता है कि कहाँ पे सही है और कहाँ पे गलत है, कहाँ पे आप लॉस को सही मानते हैं, कहाँ पे लॉस को गलत मानते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप समझ सकते हैं। एग्जाम्पल मैं यहाँ समझा दूं तो सिंपल से एग्जाम्पल समझ लीजिए कि आप क्या कर रहे हैं, एक गाड़ी से आप यहाँ पर एक गाड़ी से जा रहे हैं कहीं पर, ठीक है, आप कहीं एक गाड़ी से मूव कर रहे हैं, हाईवे के ऊपर आपने देखा कि यहाँ पर जो एक व्यक्ति है वो क्या है, घायल पड़ा हुआ है, और आपको यहाँ पर एक क्या पता चल रहा है कि हॉस्पिटल है, यहाँ पे क्या एक हॉस्पिटल है। आप जब हाईवे से जा रहे हैं और आप जब यहाँ पहुंचे, आपने सोचा चलो इस व्यक्ति को हम बचाते हैं, तो आपने इस व्यक्ति को उठाया, ठीक है, लेकिन आप जो हेलमेट पहने हुए थे वो हेलमेट यहाँ पे आपका छूट गया, और आप उस व्यक्ति को उठाकर आप जब दो किलोमीटर पहुंचे आगे, यानी कि दस किलोमीटर यहाँ दूर था, तो आपने जब दो किलोमीटर आगे पहुंच गया तो आपको लगा भाई मेरा हेलमेट छूट गया है, जो कि आप, आप मालूम है आपको है कि जो आप जो आप गाड़ी चला रहे हैं वो क्या है, लॉस के खिलाफ है। तो क्या आप उस हेलमेट को लेने के लिए वापस उस जगह पे आएंगे या करना सही होगा? तो वो गलत होगा। आप रूल तो तोड़ें लेकिन आप इथिकली सही कर पा रहे हैं। इथिकली क्या सही कर पा रहे हैं, आप किसी की जान बचा पा रहे हैं, तो आप क्या कीजिएगा, उसे हॉस्पिटल पहुंचा दीजिए और उसके बाद जो फाइन बनता है हेलमेट के बिना गाड़ी चलाने का, आप वो पे कीजिए। तो यहाँ पे आपका देखेंगे जो लॉज होते हैं वो कभी-कभी अन, यहाँ पे क्या होता है, वो कभी-कभी अनएथिकल भी हो जाता है।
यानी कि आप दो किलोमीटर पीछे फिर आके हेलमेट पहनते हैं और तब पहुंचते हैं तो पता चला वो आदमी का डेथ हो जाता, तब क्या होता, आप एक नियम को बचाने के चक्कर में एक लाइफ को बर्बाद कर दिए। तो यही चीज़ होता है कि लॉज हमेशा एथिकल नहीं होता है, लॉज कभी-कभी अनएथिकल भी बनता है, वो डिपेंड करता है उस समय के सिचुएशन पर, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, आपको समझना होगा। एग्जामिनेशन में डायरेक्टली ये पूछेगा कि लॉज एथिकल होते हैं ऑलवेज या नहीं होते हैं, तो आपको वहां पे आंसर क्लियरली आपको यहां से पता चल गया होगा कि लॉज हमेशा एथिकल नहीं होते हैं, एथिकल तब होते हैं जब वो सर्कमस्टांसेस सबका अपना अलग-अलग होता है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद यहाँ पे हम समझेंगे सोसाइटी। अब क्या पढ़ेंगे, सोसाइटी। सोसाइटी को हम किस प्रकार से समझते हैं, वो डिटर्मिनेंट ऑफ Ethics है, ठीक है। ये समझेंगे सोसाइटी को हम किस प्रकार से मानते हैं कि वो डिटर्मिनेंट है Ethics का। तो यहाँ पे ये भी ध्यान रखिएगा, जो भी फैक्टर्स आपने पढ़ा इंटरनल और एक्सटर्नल, इंटरनल ग्राउंड और एक्सटर्नल ग्राउंड आपने जो पढ़ा वो हमेशा इथिकल नहीं होते हैं। और इसलिए मैं एक ट्रिक बता देता हूं कि जब भी एग्जाम में एथिकल, Ethics से क्वेश्चन पूछे हो कि क्या ये परफॉर्म करने से या कोई एक रूल है, प्रिंसिपल है, फैक्टर्स है, वो हमेशा एथिकल होता है, आप हमेशा उसे गलत मानिएगा। कोई भी चीज़ दुनिया में इथिकल नहीं है, उसे कभी ना कभी वो अनएथिकल बनता ही बनता है, वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है। इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ कि क्वेश्चन पूछ ले कि ऑलवेज एथिकल not, कोई भी काम एथिकल हमेशा नहीं होता है, वो कभी ना कभी अनएथिकल तो जरूरी होता है। उसी प्रकार से सोसाइटी भी कभी-कभी अनएथिकल भी होता ही होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर समझ ले, कैसे मैंने कहा कि सोसाइटी पहले अनएथिकल थी या अनएथिकल होती है, ठीक है। अगर आप समझें अब दो समझ तरीका से, सोसाइटी में एथिकल क्या होता है और अनएथिकल क्या होता है। अनएथिकल का मतलब होता है जो हम कहते हैं कि जो अगेंस्ट द रूल, अगर कोई कानून के उल्टे काम कर रहा है उसको हम अनएथिकल कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल, पहले क्या होता था, सती प्रैक्टिस यानी सती प्रथा था, क्या आप उसे सही मानते हैं आज के दौर में? वो गलत मानेंगे। क्यों गलत मानेंगे? क्यों गलत है? इसलिए आप गलत मान रहे हैं। ये अनएथिकल था, लेकिन पहले को जब हम बात करते हैं, अभी से 200-300 साल पहले की बात करें तो ये उस समय ये क्या था, प्रिवेलेंट था, ये इसे सही माना जाता था। उस समय एक सोसाइटी के लिए इथिकल था, लेकिन आज के दौर में ये अनएथिकल हो गया। तो यानी हम कैसे पता चला कि सती प्रथा अनएथिकल है, ये हमने सोसाइटी से बनाया। उसके बाद अगर हम बात करते हैं जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, यानी कि महिला, पुरुष और ट्रांसजेंडर के अंदर हम क्या करते हैं, भेदभाव करते हैं, जेंडर का डिस्क्रिमिनेशन करते हैं, है ना, तो वो क्या अनएथिकल है। उसी प्रकार से कास्ट का डिस्क्रिमिनेशन करेंगे तो ये भी क्या आजकल दौर में है, अनएथिकल है। ये अनएथिकल हम डिसाइड कैसे कर पाए, क्योंकि आज के दौर में ये इथिकल नहीं है, ये आज के दौर में ये सही नहीं है। लेकिन इसी काम को आप 200-300 साल पुराने चल जाएंगे तो ये सब उस समय इथिकल था। तो हमने सोसाइटी से डेवलप किया कि क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है।
अब यहाँ पे हम बात करेंगे एथिकल क्या होगा। तो एथिकल में आप क्या समझ सकते हैं, इन सभी का बाइंड कर दीजिए, इन सभी को उल्टा कर दीजिए तो वो एथिकल बन जाएगा, ठीक है। तो एथिकल हमने बता लिया कि सोसाइटी में एथिकल कैसे होगा, तो राइट और रॉन्ग एक्शन को पहचान करके। और राइट और रॉन्ग एक्शन कैसे पहचानेंगे, according to rule, against the rule, ठीक है। अब इसके अलावा तो कुछ इसमें है नहीं। और सोसाइटी में आपको बस इतना ही समझना था कि एथिकल और अनएथिकल कैसे होता है। सोसाइटी हमेशा एथिकल नहीं होती है। अब बात करते हैं रिलीजन के बारे में। आपको मैंने रिलीजन के बारे में बता दिया है कि क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है, वो डिपेंड करता है आपके किताब के ऊपर, जो होली बुक्स होते हैं, कुरान, गीता, बाइबल, जैन, जैन अवस्था, जो भी और किताबें होती हैं होली बुक्स, वो सभी यहाँ पे आ जाएगा। अगर, अगर अब बात करें, अब वो किताबों की बात तो है, रिलीजन में जो किताबें होती हैं वो हर एक व्यक्ति समझ नहीं सकता है, तो उसको समझाने के लिए कौन होता है, उसके लिए समझाने के लिए वहाँ पर रिलीजियस टीचर होते हैं। कौन होते हैं? रिलीजियस टीचर होते हैं। अब ये रिलीजियस टीचर का मतलब क्या होता है, जैसे कि अगर बात करें तो कोई पंडित होते हैं या ब्राह्मण जो होते हैं, इसके अलावा मौलवी होता है, इसके अलावा पादरी जिसको फादर कहते हैं, जो अलग-अलग जो यहाँ पर क्या होते हैं, जो रिलीजियस टीचर होते हैं, उन सब उन सभी का काम ये है कि बताना कि भाई रिलीजियस बुक में क्या चीज़ सही लिखा है और क्या चीज़ गलत लिखा है, यानी कि ह्यूमन के लिए क्या चीज़ सही है और ह्यूमन के लिए क्या गलत है, ठीक है। अब वो क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है ये कैसे पहचाना जाएगा, उसके अंदर गुड डीड, जिसमें कि कहा जाए कि ये काम, कुछ अच्छे काम करने से आपको कहाँ भेजा जाएगा, स्वर्ग भेजा जाएगा। आपको कहाँ भेजा जाएगा, जन्नत भेजा जाएगा। आपको कहाँ भेजा जाएगा, पैराडाइज भेजा जाएगा। कहाँ भेजा जाएगा, हेवन में भेजा जाएगा। यानी कि अच्छे काम करने पर आपको स्वर्ग, यानी आपको लालच दिया गया है कि अच्छे काम करो तो आपको ये चीज मिलेगा। ये रिलीजन बताता है, ये Ethics बनाता है। और निगेटिव काम करेंगे तो, अगर अच्छे काम नहीं कर रहे हैं तो आपको कहाँ भेजा जाएगा, नर्क भेजा जाएगा। कहाँ भेजा जाएगा, दोजख या जहन्नुम भेजा जाएगा। कहाँ भेजा जाएगा, तो आपको यहाँ पर जो हेल में भेजा जाएगा। तो ये सभी जो एग्जाम्पल होते हैं, ये कैसे, यहाँ पे क्या दिखाया, नर्क की हेल सब क्या है, फियर दिखाता है। यानी कि जिस चीज में फियर है उसका मतलब वो निगेटिव वर्क है, जिस चीज में पॉजिटिव दिख रहा है, जिसमें डर नहीं, जिसमें कि हमारा ग्रीड है, जिसमें लालच है, वो हमेशा पॉजिटिव वर्क है। ये कौन बताया, ये रिलीजियस किताब बताया। और रिलीजियस किताब कहाँ कौन समझा रहा है, तो कोई आपका रिलीजियस टीचर जो होगा वो समझा रहा है। यानी रिलीजन के अंदर भी जो है कुछ चीज को, अच्छी चीजों को बताया गया है कि अच्छी चीजें होती हैं, राइट एक्शन रॉन्ग एक्शन क्या है। लेकिन आपसे पूछेगा क्या रिलीजन ऑलवेज एथिकल, तो क्या कहेंगे इसमें, अनएथिकल। ऑलवेज not, कुछ कंडीशन में अनएथिकल होता ही होता है।
अब रिलीजन के हिसाब से अगर मैं इसमें डिटेल में जाऊं तो उतना तो कंट्रोवर्शियल टॉपिक भी आ जाएगा, इसलिए यहाँ पे छोड़ते हैं। आप इसको अपने से सर्च करके समझ लीजिएगा कि इसमें क्या एथिकल हो सकता है और क्या अनएथिकल हो सकता है, ठीक है। आप यहाँ पर हर एक धर्म के बारे में देख सकते हैं, तो हर धर्म में कुछ ना कुछ नेगेटिविटी होती होती है, वो इसीलिए कहा जाता है कि वो अनइथिकल होते हैं कभी कुछ सिचुएशन के अंदर, हमेशा नहीं, कुछ सिचुएशन में अनइथिकल होते ही होते हैं। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे समझ लिए। लेकिन एक बार यहाँ पे कहा जाता है कि यहाँ पर जो कार्ल मार्क्स ने क्या कहा था, कार्ल मार्क्स जो एक फिलोसफर थे, इसने कहा था कि जो रिलीजन को जो है ना, रिलीजन को उसने ओपियम यानी कि अफीम से रिलेट किया था। अगर पूछ ले कि कौन से फिलोसफर या कौन से एथिकल थिंकर, मोरल थिंकर कहा था कि रिलीजन का कंपेयर ओपियम से किया था, तो आप यहाँ पे याद कर सकते हैं कार्ल मार्क्स। इसने क्या कहा था कि जो व्यक्ति ओपियम का यूज करता है, ओपियम का सेवन करता है, उसका जो माइंड होता है वो क्या होता है, इंटेलेक्ट नहीं होता है, यानी उनका माइंड जो है इंटेलेक्ट लेवल से खत्म होता है, यानी उसका सोच डेवलप ही नहीं होता है, यानी कि वो सोच ही नहीं पाता लॉजिकली कोई सी भी चीज को। उसी प्रकार से जो रिलीजन को जो ब्लाइंडली बिलीव करता है, यानी कि ब्लाइंडली बिलीव करना, सुपरस्टिशन में जिंदगी गुजारना, वो सभी क्या है, लॉजिकली थिंकिंग करेगा ही नहीं, यानी वो अनएथिकल काम वो क्या करेगा, कर, नहीं कर पाएगा, है ना। तो वो चीज़ को यहाँ पे कार्ल मार्क्स ने समझाया था। बस इसके अलावा कुछ जानकारी अब यहाँ पे रिलीजन में तो नहीं रखना है। कंसाइंस में मैंने आपको समझा दिया है, वो आप समझ चुके हैं। कंसाइंस का मतलब जो अंतरात्मा से जब कोई कानून ना बना हो और उसके बारे में आप अपने अंदर से पूछ रहे हैं क्या वो चीज़ सही है या चीज़ वो गलत है, तो वो आपका कंसाइंस में आता है, ठीक है। चले, जो अब ये टॉपिक है जो है आपका बहुत अच्छा था, मैंने आपको यहाँ पे पूरा का पूरा जो टॉपिक है समझा दिया है। इसका जो आपको पीडीएफ कुछ नहीं मिल पाएगा उसके लिए सॉरी, जो मैंने आपको समझाया अगर आपको इसी को दो तीन बार देखेंगे या एक बार में भी देखेंगे तो रोक रोक के भी अपने यहाँ पे नोट्स बना सकते हैं। ये जो नोट्स है यहाँ पे आपका वो अच्छा तैयार हो जाएगा। नोट्स तैयार करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको यही वीडियो को एक दो बार रिवीजन के तौर पर देख लेंगे तो वो आपको समझ में आ जाएगा। हो सके एक बार में ये वीडियो कभी समझ में नहीं आए, ये हमेशा आपको दो तीन बार इसको क्या करना पड़ता है, देखना पड़ता है, क्योंकि ये पहली बार अगर जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको तो ये समझ में आएगा ही नहीं, तो ये बहुत ही मुश्किल हो जाता है समझना। लेकिन जैसे जैसे आप टॉपिक में आगे बढ़ेंगे आपको उसी प्रकार से जो अंडरस्टैंडिंग है वो बढ़ने लग जाती है। तो आज मैंने क्या कंप्लीट किया, डिटर्मिनेंट्स को मैंने कंप्लीट कर लिया और Essence of Ethics को हमने कंप्लीट किया। तो जो आज हमारा दो ही टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हो पाया है। अगला लेक्चर जो हम कंसिक्वेंस के बारे में बात करेंगे जो ह्यूमन एक्शंस के अंदर आएगा, और हो सके तो डायमेंशन ऑफ Ethics की बात कर लेंगे। और उसके बाद हमारा एक अलग से जो टॉपिक बनेगा वो Ethics की बात करेंगे प्राइवेट एंड पब्लिक रिलेशनशिप्स में। और उसके बाद फिर आएगा role and family society and educational institution inculcating values. और उसके लास्ट में हम देखेंगे अगर टाइम बच पाया तो lesson from lives and teaching of great leaders reformer and administrator. तो ये टॉपिक जो आप देखेंगे तो ये जो हम जो बात कर रहे हैं टॉपिक आपका आ, कौन सा रिफॉर्मर्स वाले, ये बहुत ही कम एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। अगर पूछा भी जाएगा तो वो हो सके दो तीन मार्क्स का हो, लेकिन जो मैक्सिमम वेटेज है वो डिटर्मिनेंट्स का है, कंसिक्वेंस का है, डायमेंशंस का है और Ethics जो प्राइवेट और पब्लिक रिलेशनशिप का है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो एक ह्यूमन वैल्यूज के लिए पढ़ना है डेफिनेशन के तौर पर समझने के, और role of family, society and education institution जो है इनकल्केटिंग वैल्यूज में जो इंपॉर्टेंट है। बाकी ये जो lessons from lives and teaching जो है ये आपका बहुत कम मार्क्स का पूछा जाएगा, दो से तीन मार्क्स का पूछा जाएगा, लेकिन जो वेटेज जो पूछा जाएगा मैंने आपको यहाँ पर इसे कंप्लीट करूंगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल है और इसी प्रकार का आपको वीडियो चाहिए तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तो thank you for watching this video.